नमस्कार, हर कहानी कुछ कहती है। आज की कहानी क्या कहती है? तो चलिए सुनते हैं देवेंद्र कुमार की लिखी कहानी, जुगनी का वीरन। उसके कई नाम थे। गाँव का मुखिया उसे चेता कहता, शिकारी भूले सिंह के लिए वह बहादुर था और गाँव के छोर पर रहने वाली जुगनी उसे शेरा कहकर बुलाती थी। जुगनी कहती थी कि उसका बेटा बीरन छुटपन में ऐसा ही दिखाई देता था। बीरन को बचपन में वह शेरा कहती थी। जुगनी का बेटा बीरन फौज में सैनिक था। कई वर्षों से उसका कोई पता नहीं था। लोग कहते थे कि वह युद्ध के मोर्चे पर काम आ गया, लेकिन जुगनी के मन में अब भी हल्की सी आशा थी कि शायद उसका फौजी बेटा कभी लौट आए। इस समय शेरा की उम्र दस वर्ष थी। आज से कोई छह वर्ष पहले वह गाँव के मुखिया को जंगल में रोता भटकता मिला था। मुखिया उस नन्हे बच्चे को घने जंगल में देखकर चकित रह गया था। उसे अपने साथ गाँव ले आया था। किसी को पता नहीं था कि वह बच्चा किसका था, कहाँ से आया था। मुखिया ने उसे भेड़ों के बाड़े में रहने की जगह दे दी थी और चेता नाम से पुकारने लगा था। वैसे चेता नाम से मुखिया अपने कुत्ते को भी पुकारता था। अक्सर वह चेता को मारता पीटता था। एक दिन जुगनी ने चेता को देखा तो अपने घर ले गई, उसे प्यार से पुचकारा और कई बार शेरा कहकर पुकारा। शेरा अब भी मुखिया की भेड़ों के बाड़े में रहता था। उसका काम था पहाड़ी ढलान पर सारा दिन भेड़ों को चराना और शाम को जो कुछ रूखा सूखा मिले खाकर सो जाना। रात को जब सारा गाँव सो जाता तो शेरा चुपचाप जुगनी के घर पहुँच जाता। वो शेरा को प्यार से बैठाती, जो कुछ रूखा सूखा होता खिलाती। शेरा को सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता जब जुगनी उसे अपने सैनिक पद की वीरता के बारे में बताती। उसके पत्नी युद्ध के मोर्चे पर वीरता से लड़ते हुए प्राण दिए थे। पद की बात करते समय जुगनी की आँखें गर्व से चमकने लगती और जब वीरन का ज़िक्र आता तो उसकी आँखों से आँसू बहने लगते। वह शेरा को अपनी गोद में छिपा लेती। नन्हे शेरा को समझ में सारी बात न आती थी, पर वह जुगनी की गर्म गोद में कबूतर सा दुबका हुआ गहरी नींद में सो जाता। गाँव के पास से एक सड़क गुजरती थी। पहाड़ के ऊँचे नीचे ढलानों पर बल खाती। किसी अजगर की तरह पसरी सड़क पर लोगों को आते जाते देखना शेरा को अच्छा लगता था। एक काली घोड़ा गाड़ी उसका विशेष ध्यान खींचती थी। उसके आगे पीछे चार बंदूकधारी घुड़सवार सैनिक रहते थे। एक दिन उसने जुगनी से पूछा तो वह बोली, बेटा, वो खजाने की गाड़ी है, हर हफ़्ते रुपया शहर में जमा कराने ले जाती है, इसलिए हथियारबंद सिपाही साथ रहते हैं।
एक दिन की बात है, नीले आकाश में सूरज चमक रहा था। पहाड़ी के ढलान पर उगी हरी धूप हल्की हवा में धीरे धीरे सिर हिला रही थी। सुखद गर्म धूप में सेरा आलस से पसरा हुआ था। हरी घास पर सफ़ेद धब्बों सी बिखरी भेड़ें चर रही थी। तभी सेरा ने कुछ बंदूकधारी आदमियों को देखा। वे उससे थोड़ी दूर पर खड़े हुए सड़क की ओर देखते हुए बातें कर रहे थे। उनकी पोशाक से सेरा उन्हें पहचान गया। वैसी पोशाक उसने जुगनी के घर में देखी थी। वे फौजी थे, बीरन और बीरन के पिता जैसे ही। सेरा का मन उत्सुक हो उठा। उन्हें और पास से देखने के लिए वह उस ओर चल दिया, लेकिन तभी वे लोग उसके देखते देखते सामने पहाड़ी की एक गुफा में घुसकर गायब हो गए। सेरा को कौतूहल हुआ, क्योंकि उसने सुना था कि सामने वाली गुफाएँ बहुत खतरनाक हैं। मुखिया और जुगनी ने उससे कहा था कि उन गुफाओं की तरफ़ भूल कर कभी मत जाना, लेकिन तब ये फौजी लोग गुफा में क्या करने गए हैं? यही बात रह रहा कर शेर के मन में उभरने लगी। कुछ देर वह असमंजस में उलझा खड़ा रहा, फिर गुफा की तरफ़ चल दिया। बाहर चमचमाती धूप के बावजूद गुफा में अंधेरा था। अंदर से बातचीत की हल्की आवाज़ें आ रही थी। सेरा एक एक कदम आगे बढ़ता चला जा रहा था। थोड़ी दूर पर एक मोमबत्ती जल रही थी। वही चार आदमी बैठे बातें कर रहे थे। एकाएक उसमें से एक व्यक्ति की नज़र सेरा पर पड़ी। वह तुरंत आगे आया, हाथ पकड़कर बोला, ए छोकरे, कौन है तू? यहाँ क्या कर रहा है? उसकी आवाज़ ऐसी थी कि सेरा मन ही मन डर गया। फिर उसके मुँह से निकला, मैं बीरन की माँ जुगनी का बेटा सेरा हूँ। सुनकर वह व्यक्ति हंसने लगा। उसने कहा, अरे, यह जुगनी का कौन सा बेटा आ गया? उसका बेटा बीरन तो मैं हूँ। सेरा अपलक उस दाढ़ी वाले व्यक्ति की ओर ताकता रह गया। तो यही है जुगनी का बेटा वीरन, जिसे सब मरा हुआ समझ रहे हैं। लेकिन ये यहाँ क्यों है? माँ के पास क्यों नहीं जाता? सेरा जल्दी जल्दी ये सब बातें सोच गया। वे चारों आपस में बातचीत करने लगे। फिर अपने को बीरन कहने वाला व्यक्ति बोला, लड़के, तू अभी जुगनी के पास चला जा। उससे कहना कि बीरन आया है। वह रात को यहाँ आकर चुपचाप मिल जाए। खबरदार, जो और किसी से एक शब्द भी बोला। सेरा भागता हुआ गुफा से बाहर निकल आया। सूरज पश्चिम में पहाड़ी के नीचे छिप गया था। सब तरफ़ नीला काला धुंधलापन घिर आया था। सेरा ने जल्दी जल्दी भेड़ों को इकट्ठा किया और गाँव की ओर चल दिया। रास्ते भर वह सोचता रहा, अब तो जुगनी माँ का खोया बेटा वीरन लौट आया है। वो भला मुझसे क्यों प्यार करने लगी? भेड़ों को बाड़े में बंद करते करते अंधेरा घिर आया। जुगनी को उसने बीरन के बारे में बताया तो वह कुछ पल तो अचरज से आँखें फाड़े उसकी ओर देखती रही। फिर बोली, बेटा, बीरन आया है, लेकिन यहाँ क्यों नहीं आया? इतने दिन कहाँ रहा? चल, मैं अभी चलती हूँ। और सेरा का हाथ पकड़कर उसी समय गुफा की तरफ़ चल दिया।
चारों ओर गहरा अंधेरा और सन्नाटा था। बस गुफा के दरवाजे से हल्का प्रकाश बाहर आ रहा था। उनकी आहट सुन गुफा से चारों व्यक्ति बाहर निकल आए। शेरा ने देखा जुगनी बीरन को गले से लगाकर रो रही है, उसे पुचकार रही है। जुगनी बीरन से घर चलने को कह रही थी, लेकिन वो मना कर रहा था। फिर बीरन जुगनी से एकदम धीरे धीरे बातें करने लगा, लेकिन शेरा ने सुन लिया। वो कह रहा था, माँ, तुम्हें हमारी मदद करनी चाहिए, क्या मैं तेरा बेटा नहीं? फिर न जाने क्या हुआ, जुगनी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। वह बीरन को गालियाँ दे रही थी साथ साथ रोती भी जाती। फिर शेरा का हाथ पकड़ गाँव की ओर लौट चली। बीरन पीछे से पुकारता ही रह गया, पर वह रुकी नहीं। मामला शेरा की समझ में नहीं आया। घर आकर जुगनी फूट फूट कर रो पड़ी। उस रात शेरा को भी नींद नहीं आई। जुगनी सारी रात रोती रही। फिर न जाने कब शेरा को नींद आ गई। सुबह उसकी आँखें खुली तो जुगनी घर में नहीं थी। वह सोच विचार में डूबा भेड़ों के बाड़े की तरफ़ चल दिया। उसके हाथ अपना काम करते रहे, पर मन में यही बात उमड़ रही थी कि आखिर जुगनी रोती क्यों रही, कहाँ चली गई। भेड़ों को चराते समय कई बार उसने सामने वाली गुफा की ओर देखा और सोचने लगा, बीरन और उसके साथी न जाने क्या कर रहे होंगे। दोपहर ढलने लगी थी, तभी उसने गुफा से चार आदमियों को निकलते देखा। उनके हाथों में बंदूकें थी। वे एकदम फौज के सैनिकों जैसे दिखाई दे रहे थे। उनकी नज़र पेड़ के नीचे लेटे शेरा पर नहीं पड़ी थी। वे सड़क के पास खड़े होकर बातें करने लगे। शेरा के मन में आया कि उनकी बातें सुननी चाहिए। बीरन भी उन्हीं में खड़ा था। शेरा धीरे धीरे उनकी दिशा में बढ़ चला। पत्थरों और पेड़ों की आड़ लेता हुआ उसने चट्टान से पीछे छिपकर सुना। एक व्यक्ति कह रहा था, एक घंटे बाद खजाने वाली गाड़ी इस स्थान से गुजरेगी। चार हथियारबंद सिपाही साथ में होंगे। हम में से दो जन सड़क के इस तरफ़ झाड़ियों में छिपे रहे और दो आदमी दूसरी तरफ़ चले जाएँ। चारों सिपाहियों पर एक साथ गोली चलनी चाहिए। उनके मरते ही खजाना हमारा होगा। बात सुनने की उत्कंठा में शेरा उनके बहुत पास जा पहुँचा था। ये बातें सुनकर उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। तभी उनमें से एक व्यक्ति ने पीछे खड़े शेरा को देख लिया। तुरंत चीख कर बोला, अरे या छोकरा फिर आ गया। लगता है इसने हमारी बातें सुन ली है। फिर शेरा का हाथ पकड़कर एक ज़ोर का थप्पड़ रसीद कर दिया। शेरा को भी गुस्सा आ गया। दूसरे हाथ से गाल सहलाता हुआ बोला हाँ मैंने सब सुन लिया है। तुम लोग खजाने वाली गाड़ी को लूटने की सोच रहे हो। तुम डाकू हो। इस पर तो वे चारों गुस्से से लाल हो उठे। शेरा की ओर बंदूकें तान कर बोले तो पहले तुमसे ही निपट लें शैतान छोकरे।
डर के मारे शेरा के पैर कांपने लगे, आंखें अपने आप मुंद गईं। तभी एक गरजदार आवाज उभरी, बंदूकें फेंक कर हाथ ऊपर उठा लो, नहीं तो गोलिये से भून दिए जाओगे। शेरा ने देखा चारों ओर जैसे किसी जादू के जोर से बहुत सारे बंदूकधारी सिपाही हाजिर हो गए थे। उनके बीच ही जुगनी भी उसे नजर आई। चारों डाकुओं ने बंदूकें फेंक दी, सिपाहियों ने उनके हाथों में हथकड़ियां कस दी। बीरन मारे गुस्से के पैर पटक रहा था। जुगनी की ओर देखकर बोला, माँ तो तू लाई है पुलिस को, तूने पकड़वाया है हमें, तू मेरी माँ है या? अब शेरा को समझ में आ गया कि सुबह सुबह जुगनी कहाँ चली गई थी। जुगनी ने मुंह फेर कर कहा, तू मेरा सिपाही बेटा बीरन नहीं, फौज का भगोड़ा सैनिक है जो डाकू बन गया, मैं तेरी कुछ नहीं हूँ। कहते कहते वह रो पड़ी। न जाने को शेरा की आंखें भी भर आई। जुगनी ने फिर कहा, तेरा बाप लड़ाई में गोली खाकर मर गया, मैं न रोई, तुझे भी सैनिक बनाया, तेरे मरने की खबर आई तब भी मैंने आंसू नहीं बहाए। हाँ, आज मैं जरूर रो रही हूँ, तू मर ही जाता तो अच्छा था। और शेरा का हाथ पकड़कर गांव की तरफ चल दिया। शेरा सोचता चल रहा था, क्या सचमुच कोई माँ ऐसी हो सकती है? इस बात को कई वर्ष बीत गए हैं। शेरा बड़ा हो गया है। जुगनी ने अब उसे बीरन कहकर पुकारना शुरू कर दिया है। बीरन सेना से भागने और डाका डालने के अपराधों के लिए कड़ी सजा भुगत रहा है। धन्यवाद।